दशम भाव में चंद्र और शनि दोनों की युति बनाती है विष दोष। लेकिन मजे की बात यह है कि इस विष में अमृत छुपा हुआ है। दशम भाव में चंद्र और शनि की युति विष दोष के साथ साथ राजयोग भी बनाती है। ऐसा राजयोग जो राजा महाराजाओं जैसी जिंदगी देता है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त करवाता है और सुख को और बढ़ाता है। तो आइए जानते हैं वृषभ राशि वालों के जीवन में ये विष दोष अमृत के समान फल कब देगा। मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। तेरह, चौदह और पंद्रह मई दोपहर लगभग तीन बज के तीस मिनट तक शनि मकर राशि में पहले से बैठे हुए हैं और वहां पर चंद्रमा भी आ जाएंगे। चौदह तारीख को हनुमान जयंती है, यानी हनुमान जी की आराधना से बहुत सारे पुण्य काम होंगे, आपको सहायता मिलेगी आगे बढ़ने में और शनि के विष दोष को भी शांति मिलेगी हनुमान चालीसा पढ़ने से। वृषभ संक्रांति है, सूर्यदेव वृषभ राशि में चले जाएंगे पंद्रह तारीख को। एकादशी का व्रत और त्यौहार भी है, भगवान विष्णु को अर्पित होता है एकादशी का व्रत। आपरा एकादशी पड़ रही है तो आपरा एकादशी का मतलब होता है उपासक को, यानी जो भी व्यक्ति इस व्रत को रखता है उसको असीमित लाभ मिले, ऐसा लाभ जिसकी कोई सीमा ना हो, अनंत लाभ की प्राप्ति हो। कुछ जगहों पर एकादशी का व्रत को भद्रकाली एकादशी के नाम से भी मानते हैं और ये लोग जहां जहां पे भद्रकाली नाम से एकादशी मनाई जाती है वहां के लोग देवी की उपासना करते हैं। उड़ीसा में इसे जल क्रीड़ा एकादशी के नाम से जानते हैं। अब बात करते हैं आपकी राशि वृषभ पर इस विष दोष का क्या शुभ प्रभाव पड़ेगा और कैसे सब कुछ शुभ हो जाएगा। देखिए, दसवां घर आप कुंडली का देख रहे हैं, दसवां घर है कर्म का घर, दसवां घर है आजीविका का घर, जहां से हम आजीविका कमाते हैं। अब हम पहले आपको कुछ सावधानियां बताएंगे ताकि आप इन सावधानियों को बरत कर राजयोग को बना सकें। दसवें घर में हम क्या देखते हैं? अपना काम धंधा रोजगार, और दसवें घर के सामने वाला घर होता है हमारा परिवार, हमारा कुटुंब, यानी जितना हम अच्छा कमाएंगे उतना अच्छा हमारा परिवार चलेगा। कर्म पर शनि चंद्र का विष दोष परेशानी पैदा तब करता है जब व्यक्ति जरूरत से ज्यादा सोचने लगता है और काम नहीं करता है, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है, शनि डीप स्टडी का कारक है। यानी ख्याली पुलाव जब आप बनाने लगते हैं तो चंद्रमा यहाँ पर खराब हो जाता है। और कहते हैं ना, ख्याली पुलाव कभी पकते नहीं है, बस हवा में ही बनते रहते हैं। नौकरी में व्यापार में व्यक्ति जरूरत से ज्यादा बोलने लगता है, ओवर कॉन्फिडेंस आ जाता है, उसे ऐसा लगता है कि मैं ही मैं हूं। ज्यादा बोलना, ज्यादा चापलूसी करना, काम कम करना, दिखाना ज्यादा, ये इस समय में अगर आप करेंगे तो आपकी जिंदगी में कष्ट होगा। इन सब चीजों से सावधान रहना है। बॉस के साथ बॉस वाला रिश्ता रखिए, बॉस के साथ ज्यादा चिपकने की कोशिश मत करिए, नहीं तो कहते हैं जितना आप बॉस से चिपकेंगे, जितना आप उसके करीब जाएंगे बेमतलब में, उतना ही झटका भी खाएंगे। घोड़ा होता है ना, घोड़ा, घोड़े के आगे खड़े हो जाए तो भी वो लात मारता है, घोड़े के पीछे खड़े हो जाए तो भी दुलत्ती मारता है। तो ऐसा मत करिएगा कि जानबूझकर पंगे लीजिएगा। सफलता में विफलता तभी आएगी या देरी तभी संभव है जब आप दिमाग का इस्तेमाल करना बंद कर देंगे। और ये विष दोष चंद्रमा के साथ बनता है तो चंद्रमा मन का कारक है, व्यक्ति सोच समझ नहीं पाता है, व्यक्ति बुरी लतों में पड़ जाता है, बुरी आदतों में भी पड़ जाता है। यहाँ पर पैसे की बर्बादी करने लगता है। यहाँ पे कभी-कभी पिता पुत्र से भी संबंधों में नकारात्मक प्रभाव देखने को मिलता है। यहाँ पर परिवार से दूरी भी हो जाती है। शनि की तीसरी दृष्टि बारहवें भाव पर पड़ेगी तो विदेश यात्रा का फल भी मिलता है। ये उनके लिए तो बहुत अच्छा है जो लोग विदेश जाना चाहते हैं, उनके लिए शायद अच्छा ना हो जो परिवार से दूर ना जाना चाहते हो। तो अगर हो सकता है आपका ट्रांसफर हो जाए, हो सकता है आपको कुछ समय के लिए विदेश भेज दिया जाए, हो सकता है परमानेंटली आपका ट्रांसफर हो जाए, आपका परिवार यहाँ, आप नौकरी वहां करें, ऐसा भी संभव है। और अगर बॉस से लड़ाई झगड़ा करके किया तो पता चला ऐसी जगह पटक दिया है जहां पर कोई बहुत दिक्कतें हैं। और अगर सब कुछ बढ़िया तरीके से हुआ तो किसी छोटे शहर से बड़े शहर जा सकते हैं और बड़े से और बड़े शहर जा सकते हैं। ये आपके लिए तरक्की का कारक होगा। शनिदेव यहाँ पर और शनिदेव और चंद्रमा देव आपको विदेशी पढ़ाई भी करा सकते हैं, विदेश भी भेज सकते हैं। परेशानियां आएंगी, लेकिन कहते हैं कि किसी को कभी भी कुछ मुफ्त में नहीं मिला, तो कष्टों के बाद आपको भी मिलेगा। आप लड़ेंगे, फाइट करेंगे और जीतेंगे। वैवाहिक जीवन में शनि थोड़ा सा प्रभावित करते हैं, वैवाहिक जीवन में थोड़ा से कष्ट देते हैं। जीवन साथी को खुशहाल रखने के लिए आपको थोड़े से अतिरिक्त प्रयास करने पड़ेंगे। जो भी लोग 35 वर्ष से कम हैं उनको थोड़ी अधिक दिक्कतें आएंगी। जो भी लोग 40 प्लस हैं या 35 प्लस हैं उनके जीवन में खुशहाली ज़्यादा होगी, हर तरीके से राजयोग बनेगा। वैवाहिक जीवन में परेशानी नहीं आए इसके लिए आपको थोड़ा सा अपने पार्टनर से मीठी बात करनी होगी, गुस्सा नहीं करना है। कई बार रिश्तों में असंतोष होता है, कई बार यहाँ पे काम की अधिकता या दिमाग का सही ना बैठना, संतुलन ना बैठना दिमाग का रिश्तों में कड़वाहट पैदा कर देता है। आप अपनी नौकरी में, व्यवसाय में संतुष्टि प्राप्त नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर आपके अंदर लालच होगा, मुझे और चाहिए। कहते हैं ना, जैसे मैं कल किसी व्यक्ति से बात कर रहा था, उसने कहा मैंने गुरुजी आपने आपको कुंडली दिखाई और मैंने और आपने उपाय बताए और मैंने 50 करोड़ रुपए एक साल में कमाया। 10-11 महीने में मैंने 50 करोड़ रुपए शेयर मार्केट से कमाया। लेकिन मेरे अंदर लालच इतना बढ़ गया, इतना लालच बढ़ गया कि मैंने सोचा कि ये 50 करोड़ तो 200 करोड़ भी हो सकता है। तो मैंने बिना सोचे समझे, बिना आपसे पूछे उस 50 करोड़ को भी मार्केट में लगा दिया और आज मेरे पास खाने को पैसे नहीं है। तो लालच मत करिएगा। उस तो इस व्यक्ति का लालच उसे ले डूबा, जितना मिला था उसमें संतोष नहीं है, लालच ले डूबा। तो लालच करेंगे तो आप भी डूब सकते हैं। अपनी मन मर्जी से काम मत करिएगा, सलाह लेकर काम करिएगा। कार्य स्थल पर आपका विरोध हो सकता है, कई बार आपकी गलतियां आपको परेशानी में डाल सकती है, कई बार आपकी ज्यादा सफलता भी आपके शत्रु पैदा करती है। देखिए, अगर आप कमजोर हैं तो भी लोग आपको दबाएंगे, अगर आप बड़े आदमी हैं तो भी लोग आपको दबाने की कोशिश करेंगे। तो शत्रु ना इधर से छोड़ेगा ना उधर से छोड़ेगा। रात्रि में दूध नहीं पीना है। आप समझदारी से काम करेंगे तो धन वर्षा होनी तय है। राजनीति में हार हो सकती है, छोटी बड़ी राजनीति में आपको दिक्कतें आ सकती हैं। आपको सामान भूलने की आदत हो सकती है। आप हृदय रोगी हैं तो सावधान रहें। देखिए, चंद्रमा एक कोमल स्त्री है और शनि एक काला लंगड़ा पुरुष है, दोनों का मेल थोड़ा सा बेमेल होता है। अब इन दोनों को अगर मेल बिठाना है तो क्या करना पड़ेगा, एक दूसरे से समझौता करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप वृषभ राशि के जो भी जातक या जातिका हैं, वक्त अच्छा है, इस विष दोष में भी राजयोग बन रहा है। आप विष के प्याले में भी भगवान अमृत घोल के आपको दे रहे हैं। देखने में ये विष है लेकिन इसका असर अमृत जैसा होगा। लेकिन घबराइएगा नहीं, जल्दबाजी में बिना सोचे समझे आपने अगर गलत फैसले लिए तो फिर एक गलत फैसला ही आपके लिए मुसीबत का कारण बन जाएगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो ये विष दोष ऐसा विष दोष है जो देखने में तो खतरनाक है, लेकिन इसके प्रभाव आपको शुभ फल देते हैं। जैसे जैसे सांप काट ले तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, वही सांप का जहर अगर सही तरीके से वैज्ञानिक निकाल लें, साइंटिस्ट निकाल लेते हैं और उसको दवाई बना देते हैं, तो वही सांप का जहर सांप के जहर को काटने का काम करता है। तो यहाँ पर जो जहर बना हुआ है ना, वो जहर आपकी सावधानी से कट सकता है और आप जीवित रह सकते हैं। जीवित रहने का मतलब है बड़ी सफलता प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे बढ़िया हैं, शनि, चंद्रमा, बाकी ग्रह मजबूत स्थिति में बैठे हैं, तो स्थिति चौदह, तेरह, चौदह, पंद्रह मई को बहुत अच्छी होगी। अगर आपकी जन्म कुंडली में भी सितारे कमजोर हैं तो स्थिति थोड़ी सी गंभीर हो सकती है। अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं ताकि आप जान सकें कि आपके सितारे आपका कितना साथ दे रहे हैं।
एक बार, एक बार आप सभी लोग, जो भी लोग मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, अपनी आंखें बंद कर लें और कान खुले रखें। देखिए, मैंने भी आंखें बंद कर ली, आप भी आंखें बंद कर लीजिए। अब आपको क्या दिख रहा है? अगर कमरे में रोशनी है तो हल्की हल्की सी रोशनी, चमक, या बिल्कुल अंधकार। ऐसे ही आपकी जन्म कुंडली में जो सितारे बैठे हैं, अगर उनके अंदर रोशनी नहीं होगी तो वो भी अंधकार में होंगे। अब आगे अगर आपको चलने को कहा जाए तो आप बिना सहारे के नहीं चल सकते, आप लड़खड़ा कर गिर जाएंगे। आंखें बंद रखिएगा भी। और अगर आपकी जन्म कुंडली को हम देखें और उसमें जो सितारों की आंखें बंद हैं उनको खोल दें, तो अब आप भी आंखें खोल लीजिए तो आपको भी दिखने लगा, तो आपकी कुंडली भी देखने लगेगी। जब कुंडली के सितारे देखने लगेंगे तो फिर सफलता आपके सामने होगी। अधिकतर महिला हो या पुरुष हो या बुजुर्ग हो, वो अपनी कुंडली को ऐसे वक्त पे दिखाते हैं जब वो बर्बादी के चरण पे खड़े होते हैं। जब सुख होता है तो कोई नहीं आता, दुख में सारे लोग हमारे पास भागे आते हैं। और जब दुख होता है तो उस समय करने के लिए कुछ नहीं होता, ना पैसा होता है ना वक्त होता है। सबको यही चाहिए होता है कि कल सफलता मिल जाए, ऐसा असंभव है। तो अपनी जन्म कुंडली को सही वक्त पे दिखाइए और अपनी जन्म कुंडली में जो भी सितारे की आंखें बंद हैं या जिसको भी कमजोर सितारा है उसको मजबूत बनाइए ज्योतिष के सरल उपायों से। मैं ये दावा करता हूं, बिना ज्योतिष की मदद के आपकी मेहनत आपको वो सफलता नहीं देगी जिसके आप हकदार हैं। चाहे चौबीसों घंटे काम करके देख लीजिएगा, सफल होंगे, लेकिन महासफलता आपको नहीं मिलेगी। अगर, अगर, अगर कोशिशों से ही सफलता मिलती होती, मेहनत से ही सफलता मिलती होती, तो गधे इस दुनिया पे राज कर रहे होते, क्योंकि उससे ज्यादा मेहनत कौन करता है। गधे ईंटा पत्थर ढोकर बिल्डिंग खड़ी करते हैं और एक अनपढ़ आदमी उस महल पर राज करता है। तो अनपढ़ का मतलब ये हुआ कि वो व्यक्ति मेहनत भी करता है और अपने सितारों को भी मजबूत लेके चलता है। सिर्फ मेहनत सब कुछ नहीं देती और सिर्फ कुंडली के मजबूत सितारे भी कुछ नहीं देते। तो ये जो पांच उंगलियां हैं, ये पांच उंगलियां मेहनत हैं और ये मेहनत को जब मुट्ठी में बदलते हैं तो इसके अंदर आपका भाग्य छुप जाता है। ये भाग्य आपको सफलता दिलाता है। तो मेहनत और भाग्य को मिलाना होगा, जन्म कुंडली को दिखाना होगा, सफलता तभी मिलेगी, अन्यथा सिर्फ मेहनत करते रह जाएंगे और दुनिया को कोसते रह जाएंगे। ये बात मैं आपको इतनी लंबी क्यों समझा रहा हूं, क्योंकि आप लोग समझना नहीं चाहते हैं, आप लोग जानना नहीं चाहते हैं कि सफलता कैसे मिलेगी। और मेरा उद्देश्य ये है कि आपको सफलता मिले।
दिए गए नंबरों पर संपर्क करिए, अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराइए। आप बहुत लेट हैं, अब देर मत करिएगा। सफलता आपके करीब आने को तैयार है। क्या आप उसे बुलाने को तैयार हैं? एक फोन नंबर मिलाइए, सफलता आपको मिल जाएगी। अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराइए। नमस्कार। तो इस जन्म कुंडली को मंगवाइए, ऑर्डर करिए और अपनी समस्या का समाधान इस जन्म कुंडली के पन्नों में पाइए, चाहे वो समस्या कोई सी भी क्यों नहीं हो। तो मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आपसे वादा करता हूं, आपकी समस्याओं का हल इस जन्म पत्री में छुपा हुआ है। पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्ति कब और कैसे मिलेगी। अभी ऑर्डर करें। नमस्कार।